नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लाई हूँ प्लास्टिक प्रदूषण पर निबंध। अगर हमारी वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आइए देखते हैं प्रस्तावना जो इसमें सबसे पहले लिखा जाता है। आज के समय में प्लास्टिक प्रदूषण पर्यावरण के लिए एक गंभीर संकट बन गया है और आने वाले समय में यह और भी ज़्यादा भयावह होने वाला है। इस प्रदूषण के कई कारण हैं तथा इसके नकारात्मक प्रभाव की संख्या उससे भी ज़्यादा है। आइए देखते हैं प्लास्टिक प्रदूषण के कारण। पहला पॉइंट, किफ़ायती और उपयोग में आसान। प्लास्टिक सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले पदार्थों में से एक है। इससे डब्बे, बैग, फर्नीचर और अन्य कई उत्पाद बनाए जाते हैं, क्योंकि किफ़ायती होने के साथ इन्हें किसी भी आकार में ढाला जा सकता है। प्लास्टिक के वस्तुओं के बढ़ते उपयोग के कारण ही प्लास्टिक प्रदूषण जैसे गंभीर समस्या उत्पन्न हुई है। दूसरा पॉइंट देखते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल। प्लास्टिक में उत्पन्न कचरा दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, क्योंकि प्लास्टिक एक नॉन बायोडिग्रेडेबल पदार्थ है। इस इसलिए यह जल और भूमि में विघटित नहीं होता है। यह वातावरण में सैकड़ों वर्षों तक बना रहता है, जिससे यह भूमि, जल और वायु प्रदूषण का कारण बनता है। तीसरा पॉइंट देखते हैं, प्लास्टिक क्षय होता है परंतु विघटित नहीं होता है। प्लास्टिक बैग और प्लास्टिक से बने अन्य पदार्थ छोटे-छोटे टुकड़ों से टूट जाते हैं तथा मिट्टी और पानी के स्रोतों में मिल जाते हैं, जिससे प्लास्टिक प्रदूषण की समस्या उत्पन्न होती है। आइए देखते हैं प्लास्टिक प्रदूषण के प्रभाव। इन बताए गए तरीके से प्लास्टिक प्रदूषण हमारे पर्यावरण और पृथ्वी के नवजीवन पर प्रभाव डालता है। इसमें देखते हैं पहला पॉइंट, जल को प्रदूषित करता है।
प्लास्टिक से उत्पन्न कचरा पानी के स्रोत जैसे कि नदियों, समुद्रों तथा महासागरों में मिल जाता है और इन्हें बुरे तरीके से प्रभावित करता है। यही पानी हमारे उपयोग के लिए हम तक पहुंचाया जाता है। इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि हम इन्हें कितना भी छानें, यह अपने वास्तविक अवस्था में कभी वापस नहीं आ सकता है और इस पानी के उपयोग से हमारे स्वास्थ्य पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसमें दूसरा पॉइंट देखते हैं, भूमि को प्रदूषित करता है। भारी मात्रा में प्लास्टिक से उत्पन्न होने वाले कचरे का डेंटफिको से निरांतरण किया जाता है। इसके अलावा हवा द्वारा उड़ा लिए जाने पर प्लास्टिक के छोटे छोटे टुकड़े एक स्थान से उड़कर दूसरे स्थान पर पहुंचा दिए जाते हैं और प्लास्टिक के यह टुकड़े हानिकारक रसायन उत्पन्न करते हैं, जो कि मिट्टी के गुण तथा उर्वरकता को नष्ट कर देता है। यह पेड़ पौधे की वृद्धि को भी प्रभावित करता है। इसके अलावा बेकार पड़े हुए प्लास्टिक से मच्छर और अन्य तरह के कीड़े उत्पन्न होते हैं, जो कई तरह की बीमारियां फैलाते हैं। इसमें तीसरा पॉइंट देखते हैं, समुद्री जीवन के लिए खतरा। प्लास्टिक बैग और अन्य प्लास्टिक कचरे जो कि नदियों और समुद्रों में पहुंच जाते हैं, उसे समुद्री जीवों द्वारा भ्रमवश अपना भोजन समझकर खा लिया जाता है, जिसे वह बीमार पड़ जाते हैं। चौथा पॉइंट देखते हैं इसमें पशुओं के लिए हानिकारक। प्लास्टिक पशुओं के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। ज़्यादातर छोट ज़्यादातर छोटा पशुओं द्वारा कचरे में फेंका गया खाना खाया जाता है। वह प्लास्टिक बैगों को अपने खाने के साथ खा लेते हैं, जो कि उनके आंतों में फंस जाता है, जिससे अंत में या तो उनकी मृत्यु हो जाती है या फिर अनेक अंदर कई बीमारी, कई गंभीर बीमारी उत्पन्न कर दे, देता है। इसमें निष्कर्ष लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, तो आइए देखते हैं निष्कर्ष। प्लास्टिक प्रदूषण विश्व भर के लिए एक गंभीर चिंता का विषय है। हमारे द्वारा की जाने वाली लापरवाहियों के कारण यह और भी बढ़ाया जा रहा है। यह वह समस्या है जो हमें इसके समाधान के लिए कठोर फैसले लेने की आवश्यकता है। तो हम भी ये फैसला लेंगे कि प्लास्टिक का उपयोग ना करें। तो हमारे चैनल पे आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you, thank you for watching my video.